नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है chamatkari totke में। अगर आप भी इन वास्तु नियमों को अपना लें तो आपकी किस्मत बदल जाएगी। जी हाँ दोस्तों, अब आप अपनी किस्मत बदल सकते हैं कुछ छोटे मोटे वास्तु नियमों को अपनाकर। तो आइए देखते हैं हमारे इस वीडियो में। लेकिन दोस्तों, उससे पहले सब्सक्राइब कर लें chamatkari totke को और हमारे इस वीडियो को लाइक करके आप अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिए। वास्तु विज्ञान में हमारे पूर्वजों ने अपने दिव्य ज्ञान से ऐसे अनेक तथ्य डाले हैं जो किसी भी भवन के रहने वाले लोगों को शांतिपूर्वक रहने में सहायक होते हैं। इन सभी तथ्यों में क्यों और कैसे की कोई गुंजाइश नहीं है, क्योंकि प्रयोगकर्ता को होने वाले प्रत्यक्ष लाभ इसका प्रमाण है। vastushastra के नियम अगर उचित पालन किया जाए, शरीर की जैव रासायनिक क्रिया यानी कि बायोकेमिकल एक्टिविटी को भी बैलेंस करते हैं। घर या वास्तु के मुख्य दरवाजे में दहलीज लगाने से अनिष्टकारी शक्तियां प्रवेश नहीं कर पाती और दूर रहती हैं। रोजाना सुबह मुख्य द्वार के सामने हल्दी, कुमकुम और गोमूत्र मिश्रित गोबर से स्वास्तिक बनाएं, कलश आकार में रंगोली बनाएं तो दहलीज पर आपके हमेशा सुख छाया रहता है, सुख समृद्धि आपके घर में प्रवेश करती है। जी हाँ दोस्तों, आपको परमेश्वर से प्रार्थना करनी चाहिए कि हे ईश्वर, आप मेरे घर और स्वास्थ्य की अनिष्ट शक्तियों से रक्षा करें। प्रवेश द्वार के ऊपर नीम, आम, अशोक के पत्ते का तोरण बांधना मंगलकारी है। वास्तु के अनुसार मुख्य द्वार के सामने भोजन कक्ष, रसोई घर या खाने की टेबल नहीं होनी चाहिए। मुख्य द्वार के अलावा पूजा घर, भोजन कक्ष या तिजोरी के कमरे भी दहलीज के ठीक सामने नहीं होने चाहिए और उन पर भी दहलीज लगवानी चाहिए। भूमि पूजन, वास्तु शांति, गृह प्रवेश, ये सभी चीजें शनिवार या मंगलवार को ना करें। गृहस्थी को शयन कक्ष में सफेद संगमरमर नहीं लगवाना चाहिए, इसे मंदिर में लगाना उचित है। इसके अलावा कार्यालय के कामकाज, अध्ययन आदि के लिए बैठने का स्थान छत की बीम के नीचे नहीं होना चाहिए, क्योंकि इससे मानसिक दबाव पड़ता है। बीम के नीचे भोजन बनाना या करना अच्छा नहीं माना गया है, इससे आर्थिक हानि होती है। बीम के नीचे सोने से स्वास्थ्य में गड़बड़ होती है, नींद नहीं आती है। जिस घर में इमारत में मध्य भाग यानी कि ब्रह्म स्थान में कुआं या गड्ढा हो, वहां रहने वालों की प्रगति रुक जाती है और कई तरह के दुख और कष्ट होते हैं। घर का ब्रह्म स्थान परिवार का उपयोगी मिलन स्थल है, जो परिवार को एक डोर में बांधता है। अगर ब्रह्म स्थान की चारों सीमा रेखाओं की अपेक्षा केंद्रीय भाग नीचा हो या केंद्रीय भाग पर कोई वजनदार वस्तु रख दी जाए तो ये बहुत अशुभ माना जाता है। इससे आपकी आंतरिक शक्ति कम हो जाती है और संतति नाशक भी बताया गया है। ब्रह्म स्थान में क्या निर्माण करें जिससे कि लाभ हो और क्या हानि हो, आपको बताते हैं। ब्रह्म स्थान में अगर बैठक कक्ष हो तो परिवार के सदस्यों में सामंजस्य होता है। भोजन कक्ष हो तो गृह स्वामी को समस्याएं होंगी। सीढ़ियां हो अगर तो मानसिक तनाव और धन का नाश होगा। लिफ्ट हो तो भी ग्रह का नाश होगा। शौचालय हो तो धन हानि या स्वास्थ्य हानि हो सकता है और परिभ्रमण स्थान हो तो इसे उत्तम माना जाता है। गृह स्वामी द्वारा ब्रह्म स्थान पर रहने, सोने या फैक्ट्री, दफ्तर, दुकान में बनाने से बाकी सभी लोग उसके कहे अनुसार कार्य करते हैं और कोई उसकी आज्ञा पालन में विरोध नहीं करता। अपने अधीन कर्मचारी को इस स्थान पर नहीं बैठाना चाहिए, नहीं तो उसका प्रभाव आपसे ज्यादा हो जाएगा। इस स्थान को कभी किराए पे ना दें। आपको बता दें, नैऋत्य दिशा में अगर शौचालय हो या रसोई घर हो तो गृह स्वामी को हमेशा स्वास्थ्य से संबंधित मुश्किल आती रहेंगी, इसीलिए सबसे पहले इन्हें हटा दें। चीनी वायु जल वास्तु पद्धति यानी कि feng shui में कहा गया है कि गहरे पीले रंग का जीरो वाट का बल्ब अगर सदैव जला दिया जाए तो दोष का काफी हद तक निवारण हो जाता है। नॉर्थ ईस्ट होता है ईशान कोण, जिसे नीचा रखें। नैऋत्य कोण यानी कि साउथ कोण, इसे ऊंचा रखें। अगर चाहते हो कि वास्तु का अच्छा नतीजा आए तो सेप्टिक टैंक उत्तर दिशा के मध्य भाग में बनवाएं। संभव ना हो तो पूर्व के मध्य भाग में बना दें, लेकिन कभी भी साउथ में या फिर ईशान कोण में या फिर ब्रह्मस्थल में या अग्नि भाग में, जिसे कि पूर्व का भाग कहा गया है, वहां पे टैंक बिल्कुल ना बनवाएं। प्लॉट या मकान के साउथ कॉर्नर में बना हुआ कुआं, अंडरग्राउंड वाटर टैंक सबसे ज्यादा हानिकारक होता है। इसके कारण अकाल मृत्यु, अपक्षय, धन नाश, खराब प्रवृत्ति, आत्महत्या, संघर्ष ऐसी भावनाएं ज्यादा आती हैं। तो दोस्तों, ये तो थे कुछ आसान से नियम जिन्हें अपनाकर आप भी अपने घर को दुखों से बचा सकते हैं, किसी भी तरह की कठिनाइयों से बच सकते हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगा दोस्तों, इसके बारे में हमें जरूर बताएं। जुड़े रहें chamatkari totke के साथ।